C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का पंद्रहवां पाठ, आओ बनाएँ bartan. एक थी chidiya, नाम था फुदगुदी। एक था कौआ, नाम था भनाते। दोनों में गहरी दोस्ती थी। एक दिन बनाते ने कहा, काव काव, अरे यो फुदगुदी, अगर पहले तूने अंडे दिए तो मैं खाऊंगा, और अगर मैंने पहले अंडे दिए तो तू खा लेना। कबूल? फुदगुदी बोली, कबूल, ची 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 ची। कुछ दिन बाद फुदगुदी ने अंडा दिया। बनाते बोला, काव काव, दे दे अंडा, खाऊं अंडा, दे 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 दे। फुदगुदी गई डर, बोली, ठीक भाई ठीक, पर पहले चोंच धो आओ नदी में। बनाते गया नदी तट पर, बोला, काव काव, हे नदी। नदी बोली, क्या भाई बनाते? बनाते बोला, नदी नदी पानी दे दे, ठंडा पानी लाऊंगा, चोंच धोकर आऊंगा, फिर मैं अंडा खाऊंगा। नदी बोली, पानी भरेगा कैसे, kulhad तो ला। बनाते गया kumhaar के पास, बोला, रे kumhaar. kumhaar बोला, क्या भाई बनाते? बनाते बोला, मुझे एक kulhad दे दे। kulhad लेकर जाऊंगा, ठंडा पानी लाऊंगा, चोंच धोकर आऊंगा, फिर मैं अंडा खाऊंगा। kumhaar बोला, kulhad बने कैसे, पहले ला मिट्टी खदान से। बनाते गया मिट्टी की खदान पर, बोला, रे मिट्टी खदान। मिट्टी खदान बोला, क्या भाई बनाते? बनाते बोला, मिट्टी खदान, मुझे मिट्टी दे दे। मिट्टी लेकर आऊंगा, kulhad मैं बनवाऊंगा, ठंडा पानी लाऊंगा, चोंच धोकर आऊंगा, फिर मैं अंडा खाऊंगा। मिट्टी खदान बोला, खोदे मिट्टी कैसे, पहले ला खुरपी लोहार से। बनाते गया लोहार के पास, बोला, रे लोहार। लोहार बोला, क्या भाई बनाते?
बनाते बोला, लोहार मुझे एक खुरपी दे दे। खुरपी लेकर आऊँगा, मिट्टी मैं खुदवाऊँगा, kulhad मैं बनवाऊँगा, ठंडा पानी लाऊँगा, चोंच धोकर आऊँगा, फिर मैं अंडा खाऊँगा। लोहार बोला, ले ले खुरपी प्यार से, पर लाना वापस याद से। खुरपी लेकर बनाते गया खदान पर। चिकनी मिट्टी खोदी और kumhaar को दे दी। kumhaar ने kulhad बनाया। कौए ने उसमें पानी भरा और धोली अपनी चोंच। फिर दौड़ लगाई फुदगुदी का अंडा खाने को। इसी बीच फुदगुदी chidiya का अंडा फूट कर चूजा बाहर आ गया और बच्चा फुर्र हो गया। बनाते कौए की पहुँच से बहुत दूर। ये कहानी अन्नपूर्णा सिन्हा ने भोजपुरी में लिखी है। ये कहानी का हिंदी रूपांतर है। अब बताओ, कौए को kulhad की ज़रूरत क्यों पड़ी? एक kulhad बनाने में किन किन लोगों ने कौए की मदद की? kulhad बनाने के लिए kumhaar को किस किस सामान की ज़रूरत पड़ी? क्या तुम्हारे घर में मिट्टी के bartan हैं? कौन कौन से हैं? अगर तुम्हें कोई चिकनी मिट्टी दे तो क्या तुम कोई bartan बना पाओगे? मिट्टी का लड्डू लड्डू से कटोरी। चिकनी मिट्टी को गूंद कर एक बड़ा सा लड्डू बनाओ। इस लड्डू में गड्ढा बनाकर उसे कटोरी जैसा रूप दो। अपनी कटोरी को सुखाओ और सजाओ। इसमें अपने मन की चीज़ रखो। मिट्टी का सांप सांप का bartan. चिकनी मिट्टी को पानी से गूंद लो। थोड़ी मिट्टी को पानी में घोलकर अलग रख लो। ये घोल मिट्टी के दो टुकड़ों को आपस में जोड़ने के काम आएगा। गूंदी हुई मिट्टी का कुछ भाग लेकर उसे मोटी रोटी की तरह चपटा कर लो। ये bartan का तला बन गया। बाकी गूंधी हुई मिट्टी को सांप जैसा लंबा बना लो और मिट्टी से बने सांप को तले पर चिपकाकर bartan बनाओ। मिट्टी की रोटी रोटी का bartan. यहाँ एक चित्र में मिट्टी की रोटी बनाकर उसका bartan बनाते हुए दिखाया गया है। अगर इन बर्तनों में पानी डालकर रात भर रखो तो क्या होगा? हम अपने घर या स्कूल में मटके में पानी रखते हैं।
वो मटका पानी से गल क्यों नहीं जाता? क्या तुमने कभी ईंट या बर्तनों को भट्टी में पकाते देखा है? अगर हम सबके पास केवल मिट्टी के बर्तन होते और सारे टूट या गल जाते, तब हम क्या करते? बहुत साल पहले जब बर्तन नहीं थे, तब लोग क्या करते थे? लोगों ने बर्तन क्यों बनाए होंगे? मान लो एक दुनिया से सारे बर्तन गायब हो जाएँ, तो तुम्हारे घर में क्या-क्या होगा? जानते हो, बहुत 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 साल पहले एक समय ऐसा था जब लोगों के पास बर्तन ही नहीं थे, पर लोगों को खाने पीने की चीज़ों को पकाने और सामान रखने के लिए बर्तन की ज़रूरत पड़ने लगी। बहुत कोशिश करने और दिमाग लगाने के बाद लोग बर्तन बनाना सीख गए। शुरू में बनाए गए बर्तन पत्थर और मिट्टी के थे। पत्थर के बर्तन हाथों से खोदकर या कुरेदकर और मिट्टी के बर्तन गूंद कर हाथों से बनाए जाते थे। लोगों ने यह भी खोज लिया कि मिट्टी के बर्तनों को मजबूत बनाने के लिए उन्हें आग में पकाना चाहिए। Aao banayein bartan. अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे Aas Paas का ये पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.